हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग टॉपिक थ्री डिस्कस करेंगे। ओके, इस टॉपिक का नाम है BODMAS rule. Okay, BODMAS rule में क्या होता है? B for brackets, O for of, D for division, M for multiplication, A for addition और एस फॉर सब्सट्रैक्शन। इसमें हम लोग ये सब देखेंगे किसी भी इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए BODMAS का यूज कैसे करते हैं, यानी कि BODMAS rule का यूज कैसे करते हैं। BODMAS क्या होता है? एक आपको रूल प्रोवाइड होता है किसी भी इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए। ओके, आप क्या कर सकते हैं, अपनी मर्जी से किसी भी क्वेश्चन को आप सॉल्व नहीं कर सकते हैं। मान लीजिए कि कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है आपका two multiply three divide four plus one, तो आप इसका अपनी मर्जी से नहीं, कहने का मतलब क्या कि आप एक इसके लिए रूल प्रोवाइड किया गया है। इसमें आप अपनी मर्जी से कहने का मतलब क्या कि पहले एडिशन या सब्सट्रैक्शन हम नहीं कर सकते या मल्टीप्लिकेशन, इसको हम रूल की तरह सॉल्व करेंगे, एक रूल के अनुसार सॉल्व करेंगे जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, BODMAS rule बोलते हैं। उस रूल में हम लोग सबसे पहले किसको सॉल्व करते हैं, तो ब्रैकेट को करते हैं, उसके बाद ऑफ को करते हैं, डिवीजन को करते हैं, फिर मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद एडिशन, उसके बाद सब्सट्रैक्शन। ओके, तो जो एक सीक्वेंस में सॉल्व करना है एक इक्वेशन को, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, BODMAS rule बोलते हैं। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। BODMAS, BODMAS होता क्या है, तो BODMAS आपका क्या है, एक रूल है। Okay, for solving the simplification of an equation, means क्या कि एक इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए जो हम रूल अप्लाई करते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, BODMAS बोलते हैं। मीन्स एक एक्सप्रेशन को जो सॉल्व करते हैं तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, BODMAS बोलते हैं। जैसे कि देखिए, एक सिंप्लीफाई करना है क्वेश्चन को, इसमें क्या है मेरा eight multiply two plus fifteen divide three minus six. Okay, तो BODMAS rule के अनुसार हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले ब्रैकेट होता है, तो इस वाले क्वेश्चन में क्या है, ब्रैकेट नहीं है। ओके, उसके बाद ऑफ होता है, तो ऑफ भी नहीं है। डिवीजन होता है, तो हाँ डिवीजन है, यहाँ है डिवीजन। उसके बाद क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, फिर सब्सट्रैक्शन। तो हम क्वेश्चन में देखते हैं क्या कि मेरा यहाँ पर कौन सा सबसे पहले आ रहा है, तो सबसे पहले BODMAS के अनुसार डिवीजन आ रहा है, तो सबसे पहले हम डिवीजन को सॉल्व करेंगे और बाकी को एज it is छोड़ देंगे। ओके, तो एज it is मैं एट मल्टीप्लाई टू को छोड़ दी हूँ, प्लस और यहाँ पे डिवाइड करूँगी मैं थ्री को फिफ्टीन से, तो क्या आएगा फाइव टाइम में फिफ्टीन, तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा फाइव इसका आ जाएगा, फिफ्टीन डिवाइड थ्री में क्या आएगा फाइव और माइनस सिक्स है तो माइनस सिक्स को एज it is हमने छोड़ दिया। ओके, अब स्टेप टू देखेंगे। स्टेप वन में तो मैं क्या की, डिवाइड को सॉल्व कर ली। स्टेप टू में क्या देखेंगे, BODMAS rule के अनुसार फिर क्या आ रहा है मेरा, सबसे पहले सबसे पहले आ रहा है मेरा अब मल्टीप्लिकेशन। ओके, क्योंकि डिवीजन तक हम लोग सॉल्व कर चुके हैं और ब्रैकेट और ऑफ इस क्वेश्चन में नहीं है, तो हम लोग किसे सॉल्व करेंगे अब, मल्टीप्लिकेशन। तो मल्टीप्लिकेशन क्या हो गया, एट टू जा sixteen plus five minus six as it is, बाकी को मैं छोड़ दूंगी। इसके बाद क्या होता है, एडिशन या सब्ट्रैक्शन। तो BODMAS में पहले एडिशन आता है, ए आता है, उसके बाद एस आता है, ओके, सब्सट्रैक्शन आता है। तो पहले मैं एडिशन का प्रोसेस कर लूँगी, यानी कि एडिशन कहाँ है मेरा, तो यहाँ है सिक्सटीन प्लस फाइव, ओके, तो क्या आया ट्वेंटी वन माइनस सिक्स, तो ट्वेंटी वन माइनस सिक्स, अब लास्ट मेरा एक ही बच रहा है, लास्ट का सब्सट्रैक्शन, तो सब्ट्रैक्ट कर ली, तो यहाँ पे क्या आया मेरा फिफ्टीन, इसका आंसर आ गया। ओके, तो BODMAS क्या हुआ, इसके थ्रू हम लोग क्या समझे कि BODMAS क्या हो गया, एक रूल हो गया है, मतलब कि क्या, जो आपको सबसे पहले अगर एक इक्वेशन दिया हुआ है, ये एक इक्वेशन दिया हुआ है, तो इसमें सबसे पहले हम लोग क्या सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट को, फिर ऑफ को, फिर डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद ऐड, इसके बाद लास्ट में सब्सट्रैक्शन। ओके, I hope ये समझ में आई होगी। BODMAS के रूल के अनुसार ही सॉल्व करेंगे, अपनी मर्जी से हम लोग नहीं सॉल्व करने लगेंगे कि सबसे पहले एट मल्टीप्लाई टू है तो एट मल्टीप्लाई टू करें, ऐसा बिल्कुल आप नहीं कर सकते हैं। BODMAS rule के अनुसार ही किसी क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कीजिएगा, एक जब एक इक्वेशन दिया हुआ रहेगा तो। ओके, तो ये इस टाइप का आपका एक इक्वेशन मतलब क्या कि एक क्वेश्चन में आपका मल्टीप्लाई, डिवाइड, सब्ट्रैक्शन, एडिशन, ये सब सारा कुछ नंबर के साथ दिया हुआ है सॉल्व करने को, तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, BODMAS rule का यूज करेंगे। ओके, समझ में आई? Okay, in the BODMAS rule we solve first bracket या remove first bracket value, then remain renaming expression in the order of BODMAS rule. कहने का मतलब क्या है कि एक BODMAS rule में जब हम लोग किसी ब्रैकेट्स को सॉल्व करते हैं तो उसके सबसे पहले हम क्या करते हैं, उसके अंदर के वैल्यू को सॉल्व करते हैं। उसके बाद जो रिनेमिंग एक्सप्रेशन बचा हुआ है, यानी कि उसके बाद ब्रैकेट के बाद वाली जो एक्सप्रेशन बची है उसको हम लोग बाद में करेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ब्रैकेट वाले वैल्यू को सॉल्व करेंगे। ब्रैकेट के वैल्यू के अंदर क्या क्या है उसे सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम ब्रैकेट के बाहर वाले वैल्यू पर आएंगे, वो भी BODMAS के रूल पर ही। ओके, और एक बात नोट करने की, ओ फॉर ऑफ होता है और ऑफ का मतलब भी क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन, और एम फॉर भी मल्टीप्लिकेशन। लेकिन जो ऑफ अगर आपका कहीं पर दिया हुआ है तो पहले हम ऑफ वाला वैल्यू सॉल्व करेंगे। ओके, यानी कि ऑफ जहाँ पे है वहाँ वाला नंबर में पहले मल्टीप्लाई करूँगी। ओके, तो चलिए हम लोग आते हैं अब इसके एक क्वेश्चन के थ्रू यानी कि एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग इसे समझते हैं। ओके, जैसे कि एक इक्वेशन, एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, सिंप्लीफाई करना है, 24 डिवाइड 4 ऑफ 3 प्लस ब्रैकेट में वैल्यू दी हुई है 4 मल्टीप्लाई 4 माइनस 8 मल्टीप्लाई 6। तो हम लोग अभी देखें, हम लोग अभी बोले कि क्या कि सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट वाले वैल्यू को सॉल्व करते हैं। तो ब्रैकेट में वैल्यू सबसे पहले क्या है मेरा, मल्टीप्लाई है, ब्रैकेट के अंदर सबसे पहले मल्टीप्लाई है, उसके बाद एक सब्ट्रैक्ट है। इसके अंदर भी हम क्या करेंगे, रूल देखेंगे। ओके, तो इसके अंदर में भी रूल आपका चलेगा। इसके अंदर भी अगर ब्रैकेट रहता है, ब्रैकेट के अंदर ब्रैकेट, तो सबसे पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। लेकिन यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर क्या है, ब्रैकेट नहीं, ब्रैकेट के अंदर ऑफ भी नहीं है, डिवाइड नहीं है, मल्टीप्लिकेशन है पहले। तो पहले हम मल्टीप्लिकेशन सॉल्व करेंगे, उसके बाद कुछ पर आएँगे। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, फोर मल्टीप्लाई फोर कर देंगे तो क्या आएगा, फोर मल्टीप्लाई फोर क्या आता है, सिक्सटीन आता है। बाकी जो नंबर है, जो बाकी इक्वेशन है, उसे हम एज it is छोड़ देंगे। सबसे पहले ब्रैकेट वाले को ही सॉल्व करेंगे। तो फोर मल्टीप्लाई फोर क्या हुआ, सिक्सटीन, सिक्सटीन माइनस एट का एट छोड़ दी हूँ मैं। ओके, अब क्या करेंगे, सबसे पहले ब्रैकेट वाले वैल्यू को करते हैं, इसीलिए डिवाइड भी है, लेकिन हम, लेकिन वो क्या है, ब्रैकेट के बाहर है, तो हम ब्रैकेट के बाहर नहीं, पहले पहले हम लोग ब्रैकेट के अंदर वाले वैल्यू को सॉल्व करेंगे। जैसे हाँ, अभी हमने बताई थी कि सबसे पहले क्या करते हैं, ब्रैकेट वाले वैल्यू को रिमूव करते हैं, यानी कि जो भी नंबर रहता है उसे हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, ब्रैकेट से बाहर निकाल लेते हैं। ओके, तो सिक्सटीन माइनस एट कर लेंगे तो क्या आएगा, सिक्सटीन में से एट जाएगा तो क्या बचेगा, एट बचेगा, और बाकी को नंबर को हम एज it is छोड़ देंगे। ओके, अब यहाँ पर ये हो गया। अब हम लोग देखेंगे कि अब सबसे पहले किसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर से ये क्या हुआ, ब्रैकेट आपका रिमूव हो गया। इस इक्वेशन में क्या हुआ, ब्रैकेट आपका रिमूव हो गया। अब ब्रैकेट रिमूव होने के बाद हम लोग क्या देखेंगे, ब्रैकेट के बाद क्या होता है, ऑफ होता है, B O, O for off. तो ऑफ पर आएँगे तो यहाँ ऑफ दिया हुआ है, तो हाँ यहाँ ऑफ है, फोर ऑफ थ्री है, है ना। तो फोर ऑफ थ्री को सॉल्व करेंगे। ऑफ मीन्स क्या होता है, ऑफ मीन्स होता है क्या, मल्टीप्लाई। ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई, मतलब कि गुना। तो ऑफ करेंगे तो फोर थ्री जा क्या आ जाएगा, ट्वेल्व। ओके, फोर थ्री जा क्या आया, ट्वेल्व आया मेरा। और बाकी नंबर को यानी कि बाकी इक्वेशन को एज it is हम लोग छोड़ देंगे। पहले हम क्या किए, इसको सॉल्व किए, ठीक है। अब इसमें देखेंगे नेक्स्ट में ब्रैकेट है नहीं है, ऑफ है नहीं है, उसके बाद क्या होता है, डिवीजन। तो क्या डिवीजन है, हाँ यहाँ पर डिवीजन है मेरा, है ना। तो हम लोग सबसे पहले अब क्या करेंगे, डिवीजन करेंगे। ट्वेंटी फोर डिवाइड ट्वेल्व, तो ट्वेल्व को हम लोग ट्वेंटी फोर से डिवाइड देंगे तो कितने टाइम्स में, टू टाइम्स में ट्वेंटी फोर, यानी कि इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, टू, और बाकी को एज it is हम लोग छोड़ देंगे, एज it is छोड़ दिए। अब इसके बाद क्या होता है, डिवीजन का हो गया प्रोसेस। अब डिवीजन नहीं है, डिवीजन के बाद क्या होता है, एम आता है, B O D bod M A S mass. तो उसके बाद क्या आया, एम आया, मल्टीप्लिकेशन आया। तो मल्टीप्लिकेशन आपका क्या है, एट मल्टीप्लाई सिक्स है। तो एट मल्टीप्लाई सिक्स क्या होगा, फोर्टी सिक्स। ओके, इसके बाद हम लोग किसका किए प्रोसेस, एट मल्टीप्लाई सिक्स किए। तो स्टेप फाइव में क्या आ जाएगा, टू प्लस फोर्टी एट। अब यहाँ पर क्या बचा है, बस एडिशन का बचा है, तो एडिशन कर देंगे, क्या आ गया मेरा फिफ्टी, इसका आंसर आ गया। I hope ये क्वेश्चन आप लोग को समझ में आई होगी। ओके, अगर किसी टाइप का कुछ प्रॉब्लम आता है इस क्वेश्चन में तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, क्या प्रॉब्लम है, नहीं प्रॉब्लम है, समझ में आई है, नहीं आई है, ठीक है। तो चलिए हम लोग थोड़ा अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग आते हैं ब्रैकेट्स। ब्रैकेट्स को समझते हैं। ब्रैकेट्स क्या होता है, तीन टाइप्स का ब्रैकेट होता है। ओके, एक होती है क्या, स्मॉल ब्रैकेट्स, उसे हम लोग राउंड ब्रैकेट्स भी बोलते हैं। एक होती है करली ब्रैकेट्स, जिसे हम लोग मीडियम ब्रैकेट्स भी बोलते हैं। एक होता है लार्ज ब्रैकेट या स्क्वायर ब्रैकेट्स भी इसे हम बोलते हैं। बोल रहा है क्या कि अगर आपका if the two or more brackets are present in the expression, बोल रहा है क्या अगर दो या दो से ज़्यादा ब्रैकेट आपके एक एक्सप्रेशन में प्रेजेंट है, यानी कि अगर दो या दो से ज़्यादा ब्रैकेट आपके एक इक्वेशन में हो तो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले सॉल्व करेंगे स्मॉल ब्रैकेट को, उसके बाद करली ब्रैकेट को और उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट वाले वैल्यू को। तो सबसे पहले हम लोग किसको सॉल्व करेंगे, स्मॉल वाली ब्रैकेट को रिमूव करेंगे, फिर करली वाली ब्रैकेट को रिमूव करेंगे, बिग वाली ब्रैकेट को रिमूव करेंगे, उसके बाद ऑफ, फिर डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद एडिशन, उसके बाद सब्सट्रैक्शन। तो इस तरीके से मेरा क्या होगा, इक्वेशन को सॉल्व करने का एक तरीका होगा। ओके, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसे एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। ओके, जैसे कि आपका एक क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें बड़ी ब्रैकेट भी है, करली ब्रैकेट भी है और स्मॉल ब्रैकेट भी है, है ना। तो अब ही, आ, हाँ, तो हम लोग इसे कैसे सॉल्व करेंगे चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, ब्रैकेट होता है, बी फॉर ब्रैकेट, BODMAS के रूल में बी फॉर ब्रैकेट्स। तो यहाँ पर सबसे पहले ब्रैकेट में भी कौन सी ब्रैकेट, कौन सी ब्रैकेट, तो स्मॉल ब्रैकेट। तो यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट है, हाँ यहाँ है स्मॉल ब्रैकेट। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, ये स्मॉल वाली ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। यहाँ स्मॉल वाली ब्रैकेट क्या है आपका, एटीन प्लस सिक्स है, तो एटीन प्लस सिक्स क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर। ये ब्रैकेट से बाहर निकल गया वैल्यू, एटीन प्लस सिक्स क्या आ गया, एटीन प्लस सिक्स क्या आ गया आपका, ट्वेंटी फोर आ गया। ये ब्रैकेट से बाहर निकल गई, अब करली ब्रैकेट का अंदर आ गया है क्या, ट्वेंटी फोर डिवाइड एट आ गया है। ओके, तो ब्रैकेट हम सबसे पहले सॉल्व करते हैं। अभी ब्रैकेट मेरा सारा सॉल्व हुआ है नहीं, अभी बस स्मॉल ब्रैकेट सॉल्व हुई है, अभी मेरा करली और स्क्वायर ब्रैकेट बाकी है। तो करली ब्रैकेट में क्या करेंगे, स्मॉल ब्रैकेट हो गई सॉल्व, अब हम लोग क्या करेंगे, करली ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। करली ब्रैकेट में क्या है, twenty four divide eight, eight को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर का क्या आ गया यहाँ पर थ्री। अब क्या हो गया, बड़ी करली ब्रैकेट भी मेरी रिमूव हो गई। अब क्या आ गया मेरा बड़ा ब्रैकेट, यानी कि स्क्वायर ब्रैकेट में आ गया है eight plus three, okay, multiply two plus fifteen of two, okay, तो एट प्लस थ्री क्या हो गया, इलेवन हो गया। ओके, यहाँ पर ऑफ भी है वैल्यू, लेकिन हम लोग सबसे पहले किसे सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट को। मालूम होना चाहिए सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, और ब्रैकेट में भी डिफरेंस जाता है, सबसे पहले स्मॉल ब्रैकेट को, उसके बाद करली ब्रैकेट को, और उसके बाद बिग ब्रैकेट को। इन तीनों के जो, जो भी ब्रैकेट है सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ब्रैकेट को रिमूव करते हैं, उसके बाद ही हम लोग ऑफ, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन ये सबको हम लोग रिमूव करते हैं। तो इक्वेशन में हम पहले ब्रैकेट रिमूव कर लिए हैं सारे को। इलेव एट प्लस थ्री क्या आ गया, इलेवन आ गया। यहाँ पर मेरा क्या हो गया, सारा ब्रैकेट मेरा रिमूव हो गया है। अब यहाँ पे क्या हो गया, बिना ब्रैकेट का हो गया है। स्टेप थ्री में देखिए, स्टेप थ्री में आपका क्या हो गया, बिना ब्रैकेट का नंबर हो गया है। ओके, तो बिना ब्रैकेट का हो गया है, तो अब बिना ब्रैकेट का नंबर हम लोग सॉल्व करते हैं तो उसके बाद क्या आता है, ऑफ आता है। Okay, B for bracket, O for off. तो यहाँ पर ऑफ है इस क्वेश्चन में, हाँ तो ऑफ है, फिफ्टीन ऑफ टू है। अब हम लोग इसे सॉल्व करेंगे तो फिफ्टीन ऑफ टू, ऑफ मतलब क्या मैं बोल चुकी हूँ, ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई, इन दोनों को क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है। तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू क्या आएगा, thirty. Okay, eleven into two plus thirty आया। अब इलेवन इंटू टू पहले क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन होगा या एडिशन होगा, तो BODMAS में पहले क्या आता है, एम आता है, इसलिए मल्टीप्लिकेशन होगा। तो इलेवन मल्टीप्लाई टू क्या आया, ट्वेंटी टू और प्लस थर्टी का थर्टी। अब यहाँ पे मेरा लास्ट क्या बच रहा है, बस एक ही ऑपरेशन बच रहा है, क्या करने को, ऐड करने को। तो ट्वेंटी टू प्लस थर्टी क्या आएगा, फिफ्टी टू इसका आंसर हो गया। यहाँ तक समझ में आई? अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और पूछिए, और समझ में आए तो उसे ये सब क्वेश्चन समझ के बनाकर मुझे बताइए, आप लोग को अगर समझ में आ गई तो। ये मैं क्वेश्चन दी हूँ आप लोग को सॉल्व करने के लिए कि आप लोग को अच्छे से समझ में आया है कि नहीं। अगर अच्छे से समझ में आ गया है तो आप लोग ये सब क्वेश्चन जो है, ये सब क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कर दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, अगर समझ में नहीं आई है तो वो भी कमेंट बॉक्स में बोलिए। और भी इसके रिलेटेड क्वेश्चन आपको लोग को सॉल्व करनी है या मुझसे पूछना है तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और ये सब क्वेश्चन अगर आप चाहते हैं कि मैं सॉल्व करके बताऊं तो ये भी कमेंट कीजिए कि कैसे और होगा, या इसके रिलेटेड और भी मैं क्वेश्चन करवाऊं तो ये भी आप मुझे बताइए, तो मैं इस पर एक और वीडियो बनाऊंगी इसको क्वेश्चन सॉल्विंग को लेके। अदरवाइज अगर समझ में आ गई है तो ठीक है, आप लोग ये सब क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा। ओके, सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो आप लोग ये सब क्वेश्चन को सिंप्लीफाई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में ये इन लोग का आंसर बताइए कि आंसर क्या होगा। ओके, थैंक यू। आज का वीडियो यही एंड करती हूँ। आई होप आप लोग को BODMAS rule अच्छे से समझ में आई होगी।